जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है? आज हम बात करेंगे ना लावा की तरफ से एक बेस्ट सीरीज के बारे में, लावा युवा सीरीज। यानी कि इन्होंने तीन से चार सीरीज में स्मार्टफोन को मार्केट में लॉन्च करते हैं। युवा सीरीज हो गया, साथ में अग्नि सीरीज और एक आपको ब्लेज सीरीज। तो ये हमने जो इस वीडियो में सेलेक्ट किया है ना, वो युवा सीरीज का है, lava yuva 3 pro. ये जो फ़ोन है ना, मुझे इसमें दो सबसे बड़ी कमी देखने को मिला है, तो इस वजह से मैंने सोचा कि एक वीडियो आप सभी तक पहुँचाया जाए। अगर आप ये वाला स्मार्टफोन परचेस करने का प्लान कर रहे हैं तो, तो एक बार इस वीडियो को पूरा जरूर देखना। आज की इस वीडियो में मैं आपको पूरा फुल डिटेल दूंगा और आपको ये भी बताऊंगा कि ये फ़ोन इस प्राइस में बेस्ट है या फिर नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं। एक बार आप कमेंट में बताना कि कितने लोग ऐसे हैं जो लावा का स्मार्टफोन यूज करते हैं। तो हम सबसे पहले बात कर लेते हैं इस वाले स्मार्टफोन के डिज़ाइन से। तो यहाँ पर आपको तीन कलर में स्मार्टफोन देखने को मिला है। जो कलर दिया गया ना, काफ़ी प्रीमियम कलर देखने में लगता है। और बैक पैनल में जो सेटअप कैमरा का दिया गया है, उसकी वजह से बैक पैनल काफ़ी अच्छे क्वालिटी में नजर आता है। और यहाँ पर मैट फिनिशिंग दिया गया है, जो देखने में भी काफ़ी प्रीमियम लगता है। अगर डिस्प्ले की बात करेंगे ना, तो इसमें I P S L C D display नब्बे हर्ट्ज रिफ्रेश रेट दिया गया है, 6.5 इंच का डिस्प्ले दिया गया जो साइज है, और पंच होल का डिस्प्ले दिया गया है, यानी कि डिस्प्ले की क्वालिटी काफ़ी बेस्ट है। अगर आगे देखा जाए इसके परफॉर्मेंस को ना, तो मेरे हिसाब से इसमें सबसे बड़ी कमी परफॉर्मेंस और साथ में फोर जी और फाइव जी में दिया गया। तो यहाँ पर परफॉर्मेंस जो दिया गया ना, इसमें जो प्रोसेसर लगाया गया है, यहाँ पर आपको यूनिसेक्स का प्रोसेसर दिया गया है, जो टी सिक्स वन सिक्स का दिया गया है, जो मेरे हिसाब से इस समय इस बजट में ना मीडिया टेक डायमेंसिटी का प्रोसेसर भी लग सकता था। और यहाँ पर जो अंतुतु स्कोर इसका दिया गया है वो ढाई लाख दिया गया है। तो इस बजट में मेरे हिसाब से इतना अच्छा प्रोसेसर इसे नहीं माना जा सकता है, क्योंकि इसी बजट में आपको काफ़ी सारे दूसरे ब्रांड के फ़ोन भी इससे अच्छा प्रोसेसर वाला फ़ोन मार्केट में, ग्लोबल मार्केट में लॉन्च करके रखे हैं। तो मैं आपको बता दूं कि ये जो फ़ोन है ना, गेमिंग के लिए तो बिल्कुल भी सही नहीं है। अगर वहीं पर बात रही स्टोरेज की ना, तो इसमें आठ जी बी रैम और प्लस आठ जी बी का वर्चुअल रैम दिया गया है, तो यानी कि सोलह जी बी रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी का इंटरनल स्टोरेज मिला है। तो स्टोरेज के हिसाब से देखा जाए ना, तो स्मार्टफोन काफ़ी बेस्ट है। और इस समय इतना ज़्यादा स्टोरेज और रैम सभी स्मार्टफोन दे रहे हैं, यानी कि सभी कंपनी वाले स्मार्टफोन में लगा रहे हैं। अगर वहीं पर देखा जाए इसके कैमरा को, तो कैमरा मेरे हिसाब से ठीक दिया, दिया गया है, क्योंकि इसमें ए आई सपोर्ट दिया गया, जो 50 मेगापिक्सल का इसका रियर कैमरा दिया गया। और यहाँ पर 1080 का वीडियो रिकॉर्ड भी देखने को मिला है। और सेल्फी कैमरा जो दिया गया पंचोल में यहाँ पर 8 मेगापिक्सल का, उससे भी आप 1080 में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। अगर बात रही इसके बैटरी और चार्जर की ना, तो मैं आपको बता दूं 5000 एम एच बैटरी मिल रहा है और साथ में 18 वाट का एक सुपर टाइप सी केबल के साथ में चार्जर। तो चार्जर और बैटरी जो दिया गया इस बजट में काफ़ी बेस्ट है। सभी स्मार्टफोन में 5000 एम एच बैटरी, 18 वाट 22 वाट का चार्जर तो मिलता ही है। तो यहाँ पर हमने आगे बताया ना कि इसमें दो सबसे बड़ी कमी हमें देखने को मिला है। तो सबसे बड़ी कमी हमें ये मिला है इसका processor Unisoc T six one six का और ढाई लाख एंतुतु स्कोर, तो ये इस बजट में नहीं होना चाहिए था। और ये फ़ोन फोर जी या फाइव जी, ये भी आप सभी को बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न हो रहा होगा। तो मैं आपको बता दूं कि ये फ़ोन ना फोर जी फ़ोन दिया गया, अगर ये फाइव जी होता तो मेरे हिसाब से कुछ हिसाब से देखा जाए ना तो काफ़ी अच्छा रहता, क्योंकि अगर 5G होता तो जो स्पीड होता नेट का या फिर कोई वीडियो अपलोड करना, डाउनलोड करना, ये मेरे हिसाब से काफ़ी तगड़ा होता। पर 4G फ़ोन दिया गया है। आज के समय में अगर आप एक स्मार्टफोन बाय कर रहे हो ना तो वो 5G होना चाहिए, क्योंकि अगर देखा जाए ना तो जब 3G लॉन्च किया गया था तो काफ़ी अच्छा चल रहा था, उसके बाद में 4G आया तो 3G डाउन हो गया, अब 5G आ गया है तो 4G डाउन ही रहेगा। तो मेरे हिसाब से अगर आप स्मार्टफोन बाय कर रहे हो ना तो 5G होना चाहिए। तो ये स्मार्टफोन 4G दिया गया तो मेरे हिसाब से उतना अच्छा नहीं रहेगा। आप अपना ओपिनियन दें कि ये स्मार्टफोन 4G बेस्ट है या फिर 5G। अगर गेमिंग के लिए परचेस करना चाहते हो ना तो इस फ़ोन के पीछे बिल्कुल भी मत जाना, क्योंकि इतना अच्छा परफॉर्मेंस निकाल के नहीं दे पाएगा। अगर नॉर्मली यूज करना है, अगर बजट है आठ से नौ हज़ार, आपको ये स्मार्टफोन बेस्ट लग रहा है। वैसे डिज़ाइन के हिसाब से तो देखा जाए तो अच्छा ही दिया गया है और इंडियन कंपनी है तो मेरे हिसाब से आप लोग इसके पीछे वैसे भी नहीं जाओगे, क्योंकि आप लोग को ज़्यादातर चाइनीज़ कंपनी पसंद आता है। तो मैं आपको बता दूं कि अगर आप इंडिया की कंपनी में स्मार्टफोन परचेस करने का प्लान कर रहे हैं ना तो लावा के काफ़ी सारे दूसरे ब्रांड भी आपको देखने को मिलेंगे। आप एक बार जाकर चेक कर लेना, काफ़ी अच्छे परफॉर्मेंस और काफ़ी अच्छे डिज़ाइन में आए हुए हैं। तो एक बार इंडियन कंपनी को भी सपोर्ट करके देखना, वो भी काफ़ी अच्छे परफॉर्मेंस वाले फ़ोन निकाल के रखे हैं।